उदाहरण दो, इन प्रश्नों को सरल कीजिए। पहला, तीन की घात चार गुणित तीन की घात ऋण आठ। हमें ज्ञात करना है तीन का घात चार गुणित तीन का घात ऋण आठ। हम जानते हैं सबसे पहले हम तीन के घात ऋण एक, ऋण आठ को समझते हैं। इसके लिए क्योंकि यहाँ पे घात ऋणात्मक है तो हम लिखेंगे इसे एक बटा तीन का घात आठ। घातांक का नियम, चूंकि ए का घात ऋण एम बराबर एक बटा ए का घात एम होता है, अतः तीन का घात चार गुणित तीन का घात ऋण आठ को हम लिख सकते हैं तीन का घात चार गुणित एक बटा तीन का घात आठ बराबर हम इसे लिख सकते हैं तीन का घात चार बटा तीन का घात आठ बराबर यहाँ पे हम घात में भाग का नियम को लगाएंगे। यहाँ पे आधार एक है तो तीन लिखे और घात को हम घटाएंगे चार ऋण आठ, क्योंकि यहाँ पे हम जानते हैं कि घातांक के नियम से ए का घात m बटा ए का घात n बराबर ए का घात m ऋण n होता है, बराबर तीन का घात चार ऋण आठ बराबर ऋण चार। यह उदाहरण का हल होगा। दूसरा, कोष्टक में ऋण दो की घात ऋण तीन गुणित कोष्टक में ऋण दो की घात ऋण चार। हमें ऋण दो का घात ऋण तीन गुणित ऋण दो का घात ऋण चार का मान ज्ञात करना है। तो सबसे पहले हम देखेंगे कि यहाँ पे घात ऋणात्मक है। ऋणात्मक को धनात्मक में बदलने के लिए हम इसे लिखेंगे एक बटा ऋण दो का घात तीन गुणित, पुनः हम ऋणात्मक घात को धनात्मक में बदलने के लिए इसे लिखेंगे एक बटा ऋण दो का घात चार। चूंकि हम जानते हैं घातांक का नियम ए का घात ऋण m बराबर एक बटा ए का घात m होता है, बराबर एक गुणित एक बराबर एक अंश में बटा यहाँ पे आधार ऋण दो एक है दोनों के घातांक में, तो हम ऋण दो को एक बार लिखेंगे और घातों को का योग होगा, क्योंकि यहाँ पे हमने घातांक में गुणा का नियम लगाया है। गुणा का नियम एक घात एम गुणित एक घात एन बराबर एक घात एम धन एन होता है, बराबर एक बटा ऋण दो का घात तीन धन चार बराबर सात बराबर। यहाँ पे हम हर को हर में जो संख्या है उसे अंश में ले जाएंगे तो ये हो जाएगा ऋण दो का घात ऋण सात। यहाँ पे हमने घातांक का नियम लगाया है, एक बटा ए का घात एम बराबर ए का घात ऋण एम, तो ऋण दो का घात ऋण सात हमारा उत्तर आया। यह उदाहरण का हल होगा।